तो लाखों अर्धसैनिक बलों के जवानों के लिए बड़ी खबर, इस मांग को लेकर सीएपीएफ अधिकारियों ने गृह मंत्री अमित शाह को लिखा पत्र। जानिए क्या है ये बड़ी वजह। जी हाँ दोस्तों, काफी महत्वपूर्ण खबर यहाँ पर। तो सीएपीएफ के कई अधिकारियों ने गृह मंत्री अमित शाह को पत्र लिखा है और अपने सेवा लाभों को प्राप्त करने में आईपीएस अधिकारियों को अधिकारियों द्वारा किए जाने वाले कथित भेदभाव को खत्म करने के लिए उनसे हस्तक्षेप करने की मांग की गई है। तो मोदी सरकार ने जुलाई में घोषणा की थी कि सभी सीएपीएफ के कैडर अधिकारियों को नॉन फंक्शनल फाइनेंशियल अपग्रेडेशन दिया जाएगा और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल CAPF के अधिकारियों ने एक सोशल मीडिया अभियान शुरू कर कहा है कि उच्चतम न्यायालय के एक हालिया आदेश और केंद्रीय कैबिनेट से से मंजूरी मिलने के बावजूद उनका मुख्यालय उन्हें संगठित सेवा लाभ प्रदान करने की प्रक्रिया में बाधा डाल रहा है। साथ ही भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारियों की संख्या घटाकर निगरानी स्तर पर अधिक पदों को आवंटित करने में भी अवरोध पैदा किया जा रहा है। शाह को भेजे गए इन पत्रों के अनुसार सीएपीएफ अधिकारियों ने वांछित कार्रवाई के लिए उनसे हस्तक्षेप करने की मांग की है ताकि उनके भर्ती नियम में संशोधन हो और एक संगठित केंद्रीय सेवा के लिए वैधता की तर्ज पर नए कैडर की समीक्षा हो। नए भर्ती नियमों को बनाए जाने से इन अधिकारियों को निगरानी रैंक में अधिक पद प्राप्त होंगे, जिसे अभी मुख्य रूप से आईपीएस अधिकारी देखते हैं। और पत्र में जो बात लिखी गई है वो भी आप देख लीजिए कि CAPF कैडर के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा, अधिकारियों ने मंत्री से अनुरोध किया कि हाल ही में घोषित उनके वाजिब सेवा लाभ उसी तरह से सुनिश्चित किए जाएं जिस तरह से अनुच्छेद 370 पर एक साहसिक फैसले की घोषणा का क्रियान्वयन किया गया है। उन्होंने कहा कि अधिकारी सहायक को सीधे पत्र लिख रहे हैं क्योंकि केंद्रीय कैबिनेट की मंजूरी के बावजूद इन बलों के मुख्यालय उन्हें पूर्ण लाभ प्रदान करने वाली कार्रवाई को या तो धीमी गति से कर रहे हैं या उन्हें पूरा करने को अनिच्छुक हैं। दरअसल यह प्रतिनियुक्ति पर इन बलों में शामिल होने वाले आईपीएस अधिकारियों के कैरियर संभावनाओं को प्रभावित करेगा। इसलिए यहाँ पर जो हायर अथॉरिटीज हैं वो इस फैसले को लागू करने में देरी कर रही हैं और इसी की वजह से यहाँ पर CAPF अधिकारियों ने गृह मंत्री अमित शाह को ये पत्र लिखा है और उन्होंने इसमें हस्तक्षेप करने की मांग यहाँ पर की गई है। तो दोस्तों काफ़ी बड़ी खबर यहाँ पर लाखों अर्धसैनिक बलों के खासतौर से अधिकारियों के लिए। तो इस वीडियो में इतना ही। जानकारी अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दें, अधिक से अधिक आपके दोस्तों के साथ में शेयर करें जिससे वो भी इसके बारे में जान सकें। और ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट को सबसे पहले जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। धन्यवाद।